सब्सक्राइब कीजिए हमारे चनेल को और बेल आइकन को दबा दें हमारे लिटेस्ट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए मौत भी डरती है इस शक्स के घर आने से इस लेख में हम आपको बताने जा रहे हैं एक ऐसे शक्स के बारे में जो आज एक 80 साल का हो चुका है और शायद मौत भी इसके घर आने से डरती है कहते हैं कि मौत एक ऐसी सचाई है जो प्रतेक व्यक्ति को आना है बात करें आज कल के समय की तो इनसान मुश्किल से 60 या 70 साल ही जी पाता है आज के समय में 70 या 80 साल जीने के बाद इनसान बस सिर्फ एक की बात की इच्छा करता है और वे है अपनी मौत का इंतरजार आज हम आपको एक ऐसे ही शक्स के बारे में बताने डा रहे हैं जो पिछले एक 80 साल से जीवित है और अपनी मौत का इंतरदार कर रहा है हम बात कर रहे हैं वारानसी के रहने वाले एक महाश्य मुरारी के बारे में जो एक 81 वर्ष के हो चुके हैं और पिछले कई सालों से अपनी मृत्यू का इंतदार कर रहे हैं बात करने पर मुरारी ने बताया कि मैं अब वे अपनी जिंदगी से परिशान हो चुके हैं लेकिन मौत शायद उनके घर आने का रास्ता ही भूल गई है। मुरारी का जन्म वर्ष 1835 में बेंगलूर उमे हुआ था और 1930 में वे हवारानसी रहने आ गए थे। पेशे से एक मौची का कारे करने वाले मुरारी ने बताया कि उन्होंने अपनी उम्र का 122 साल तक मौची का कारे किया। इसके बाद में उन्होंने वर्ष 1957 में इस कारे से चुट्टी ले ली। इसके बाद लोग उनको देखने के लिए आने लगे, लोग उन्हें देवी शक्ती बताने लगे, उनका कहना है कि वे कोई भी देवी या फिर देवता नहीं है, बलकि वह तो खुद अपनी मृत्यू का कई वर्षों से इंतजार कर रहे हैं, लेकिन मौत है कि उसकी तरफ नज सानरे बाद dवर्षों से रख भी देवी शdirect आने लोगे, लोगे